Hey guys, welcome back again my YouTube channel. जी हाँ दोस्तों, आप सभी कैसे हो? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और शानदार vacancy के बारे में, जो कि दोस्तों lab technician के लिए निकली है। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारी vacancy आपको देखने को मिलेगी, चाहे वो केमिस्ट्री की हो या साथ ही साथ में दोस्तों बायो बायो केमिस्ट्री की हो या दोस्तों जूलॉजी की हो, माइक्रोबायोलॉजी की हो, बायोटेक्नोलॉजी की हो या बॉटनी की हो। दोस्तों काफ़ी सारी अलग अलग vacancy यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। साथ ही साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको यहाँ पे मैं बता देता हूँ, यहाँ पे ये vacancy निकलने वाली है जो कि ना इसमें कोई एग्ज़ाम होगा ना कुछ होगा दोस्तों, सीधा ही डायरेक्ट बेस vacancy होने वाली है। तो इसके अंदर काफ़ी बढ़िया दोस्तों आपको फ़ायदा होने वाला है। आप देख सकते हैं डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है और यहाँ पे दोस्तों सैलरी कोई कमज़ोर नहीं है। आपकी सैलरी स्टार्टिंग जो सैलरी रहेगी वो रहेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से लगा के दोस्तों आपकी सैलरी इंक्रीमेंट होते होते एक लाख से भी ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे आपको सैलरी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया vacancy ये आपको देखने को मिलेगी। बस यहाँ पे थोड़ी सी दोस्तों एक चीज़ की कमी है, वो है पोस्टों की कमी। तो दोस्तों ऐसे में आपको ये ध्यान रखना है टोटल पोस्टों की कमी। और उसके साथ ही साथ में दोस्तों हम lab technician की बात ही करेंगे और उसके साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे अलग अलग vacancy है, चाहे फार्मासिस्ट के ले लो या चाहे दोस्तों जूनियर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के ले लो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये सीधी भर्ती है। तो दोस्तों ऐसे में काफ़ी आपको फ़ायदा होने वाला है। हर एक चीज़ की हम बात करेंगे इस वीडियो के अंदर, ये vacancy कहाँ के लिए निकली है, साथ ही साथ में दोस्तों किस विभाग के अंदर निकली है, हर एक चीज़ की हम बातें बात करेंगे। जो भी बायोकेमिस्ट्री स्टूडेंट हो उसको भी कहीं ना कहीं फ़ायदा होने वाला है और अलग अलग lab technician को भी फ़ायदा होने वाला है। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे जो एम आर आई टेक्नीशियन है उसके लिए भी vacancy है। काफ़ी सारी vacancy आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। लैब अटेंडर के लिए भी दोस्तों vacancy है। तो दोस्तों जल्दी से आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया दोस्तों ये रहने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले दोस्तों हर एक चीज़ की हम बात करेंगे कि आपको क्या क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका चाहिए। और सबसे पहले दोस्तों अपनी lab technician की हम बात कर लेते हैं, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी की। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो सैलरी रहेगी वो रहेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से लगा के दोस्तों एक लाख से ऊपर दोस्तों आपका रहेगा। ठीक है गाइस, यहाँ पे मैट्रिक बेस सेवन रहेगा सीपीसी। ठीक है गाइस, और यहाँ पे दो पोस्ट आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो एज होनी चाहिए वो दोस्तों आपकी तीस साल से कम होनी चाहिए। ठीक है गाइस, यहाँ पे एज की अगर हम बात करते हैं तो आपकी एज तीस साल से कम होनी चाहिए। साथ ही साथ में दोस्तों इसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो bachelor degree in medical laboratory technology मतलब BMLT, ठीक है, उसके साथ ही साथ में मेडिकल लेबोरेटरी Science with two year relevant experience. ठीक है, मेडिकल लेबोरेटरी मतलब DMLT और BMLT दोनों यहाँ पे आपको चलेगा। With two year relevant experience laboratory attached with recognise सौ बेड का दोस्तों हॉस्पिटल के अंदर आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहे वो टीचिंग का हो या आ, काम का हो, दोनों एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। ठीक है, साथ ही साथ में दोस्तों अगर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट केमिस्ट्री की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे भी सैलरी सेम रहने वाली है। साथ ही साथ में ओबीसी के अंदर एक पोस्ट है, यहाँ पे भी एज तीस और bachelor degree in chemistry with two year relevant experience in laboratory, और वही सेम दोस्तों आपका होना चाहिए। सौ बेड का हॉस्पिटल के अंदर आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, या दोस्तों आपको टीचिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक है गाइस, और अगर ये दोनों ही नहीं है या रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर आपने काम किया है तो वो भी आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। ठीक है गाइस, केमिस्ट्री के अंदर और बायोकेमिस्ट्री के अंदर भी बिल्कुल दोस्तों सेम सब चीज़ें सेम रहने वाली है। सैलरी वही पैंतीस हज़ार चार सौ से लगा के दोस्तों। ठीक है गाइस, और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे भी वन पोस्ट आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पे तीस साल की एज होनी चाहिए। Bachelor degree in biochemistry two year relevant experience laboratory attach with दोस्तों आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए। ठीक है गाइस, वो केमिस्ट्री के अंदर होनी चाहिए, बायोकेमिस्ट्री के अंदर होनी चाहिए। ठीक है, जो भी विभाग है उसके अंदर होनी चाहिए। अगर जूलॉजी का है तो जूलॉजी के अंदर आपकी आ, आपकी होनी चाहिए, बैचलर डिग्री जूलॉजी के अंदर होनी चाहिए। अगर कोई माइक्रोबायोलॉजी का है तो उसके अंदर भी दोस्तों काफ़ी सारे जो भी स्टूडेंट हैं, अगर आपका कोई फ्रेंड सर्कल के अंदर है तो आप उसको ये वीडियो शेयर कर सकते हो। कहीं ना कहीं सबको फ़ायदा होगा दोस्तों कि एक दूसरे को फ़ायदा होगा कि यार जो भी स्टूडेंट है आपका रिलेटिव है, अगर कोई जो माइक्रोबायोलॉजी अगर उसने कर रखी है तो उसको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो आप, ताकि उसका भी कहीं ना कहीं फ़ायदा हो सके। केवल आप सेल्फ का मत सोचिए, दूसरे को लगाने का सोचिए तो कहीं ना कहीं आपका भी फ़ायदा होगा। और उसके साथ ही साथ में बोटनी की भी दोस्तों, अगर जो भी बोटनी के स्टूडेंट है वो भी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है गाइस, और अब दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे और भी हम पोस्ट की बात करेंगे, असिस्टेंट की बात करते हैं हम। अब देखेंगे दोस्तों लैब अटेंडर की, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा लैब अटेंडर अटेंडर की यहाँ पे दोस्तों पोस्ट है। और यहाँ पे सैलरी जो स्टार्टिंग रखी गई है वो रखी है उन्नीस हज़ार नौ सौ से लगा के दोस्तों सिक्सटी थ्री तक आपको यहाँ पे सैलरी देखने को मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे टोटल पोस्ट है चार पोस्ट है। एज है अट्ठाईस साल दोस्तों, एज दो साल कम इसमें अट्ठाईस साल तक आपकी एज होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, two year regular diploma in medical laboratory technology.
दोस्तों रेगुलर टू दो साल का डिप्लोमा आपका होना चाहिए तो ही आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हो। विथ साइंस सब्जेक्ट आपका साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए, विथ बायोलॉजी वन सब्जेक्ट आपका बायोलॉजी सब्जेक्ट भी होना चाहिए, रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी होना चाहिए। इसमें कोई भी एक्सपीरियंस आपसे नहीं मांगा गया है, तो ऐसे में आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। ठीक है गाइस, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको फॉर्म भरना है केवल, ये फ़ायदा है ना। ठीक है गाइस, और उसके साथ ही साथ में दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी सारी पोस्टें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है आप उसको शेयर कर सकते हो, तो बहुत ही उसको भी फ़ायदा होने वाला है। आप देख सकते हैं। और अगर इसकी पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी है, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, सीधा ही आप इसको देख लेंगे। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, सारे लिंक्स मिल जाएंगे। General term and general information and condition आप पढ़ सकते हो पूरा, हर एक चीज़, क्या क्राइटेरिया आपका होना चाहिए, आप इंडिया से होने चाहिए। इसमें कोई भी दोस्तों स्टेट का नहीं है, ऑल ओवर इंडिया से vacancy है। सबसे मेन फ़ायदा आपको क्या है, आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। किसी भी पर्टिकुलर स्टेट की ये नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों एज रिलैक्सेशन भी आपको कैटेगरी वाइज, यहाँ पे no age relaxation would category wise दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे एज रिलैक्सेशन का आ, आपको दे रखा है। और उसके साथ ही साथ में काफ़ी बड़ी पीडीएफ है। तो दोस्तों ऐसे में आपको हर एक चीज़ की ध्यान रखनी है कि ये ऑल ओवर इंडिया लेवल से है, कोई भी कहाँ का भी हो, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, यूपी, पंजाब, हर एक जहाँ हर एक जगह का स्टूडेंट इसके अंदर अप्लाई कर सकता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। और इनमें काफ़ी सारे अलग अलग पोस्ट हैं, अगर आपका कोई मिलने वाला हो तो आप उसको भी ये वीडियो शेयर कर सकते हो। यहाँ पर स्टाफ नर्स के लिए भी vacancy है और यहाँ पर सैलरी जो स्टार्टिंग रहने वाली है वो फोर्टी फोर से लगा के दोस्तों एक बयालीस तक आपको रहने वाली है। काफ़ी बढ़िया दोस्तों आपको ये vacancy का अपॉर्चुनिटी है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है दोस्तों आपको बताएं, सीधा ही आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हर एक vacancy का डायरेक्ट रिक्वायरमेंट, सीधी आ, कोई भी एग्ज़ाम नहीं, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है। तो दोस्तों ऐसे में आपको कहीं ना कहीं फ़ायदा होने वाला देख सकते हैं आप, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट तो काफ़ी फ़ायदा होगा, चाहे अपन लैब का ले लें या किसी का भी ले लें, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा होने वाला है। अब दोस्तों हम बात करते हैं ये vacancy कहाँ के लिए निकली है और किसके अंदर निकली है। इतनी vacancy दोस्तों आपको देखने को मिलेगी अलग अलग विभाग, 56 vacancy आपको अलग अलग सेक्टर की देखने को मिलेगी और उनमें से सबसे ज़्यादा दोस्तों lab technician की vacancy है। lab technician को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है यहाँ पे फार्मासिस्ट, स्टाफ नर्स, हर एक चीज़ के लिए। अब दोस्तों हम बात करते हैं ये vacancy कहाँ के लिए निकली है और हर एक चीज़ की हम डिटेल से बात करेंगे। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले दोस्तों ये vacancy निकली है, ये आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। ठीक है गाइस, और यहाँ पे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है वो हुआ है 26 दिसंबर 2023 को। तो ऐसे में काफ़ी फ़ायदा आपको होने वाला है। ठीक है गाइस, अभी लेटेस्ट जारी हुआ है। अब दोस्तों ऐसे में ये vacancy निकली है, तो ये vacancy निकली है दोस्तों आपके लिए डायरेक्ट रिक्वायरमेंट vacancy है, ठीक है guys. The following facility faculty post of the filled up on direct requirement, ठीक है गाइस। डायरेक्ट रिक्वायरमेंट vacancy आपको देखने को मिलेगी। तो ये अलग अलग जो भी All India Institute of Ayurveda, दोस्तों ये आयुर्वेद के अंदर ये vacancy निकली है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़। और ये आयुर्वेद के अंदर vacancy निकली है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ministry of Ayurveda government of India के दोस्तों अंदर निकली है। अब दोस्तों इसमें अलग अलग जगह पोस्टिंग आपकी हो सकती है। और यहाँ पे दोस्तों ऑफिशियल मेल आईडी दे रखी है, आप चाहे तो इसको भी, जो भी आपको कोई भी डाउट है तो वो आप कर सकते हो। ऑफिशियल मेल आईडी आपको देखने को मिल रही होगी। साथ ही साथ में दोस्तों अलग अलग है, चाहे वो दिल्ली हो या सेटेलाइट सेंटर हो गोवा, जहाँ पे भी हो दोस्तों आपको ये आप पे आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी, ठीक है। साथ ही साथ में आप देख सकते हैं कुल मिला के ये आयुर्वेद के अंदर दोस्तों आयुर्वेदा के अंदर आपको vacancy देखने को मिलेगी। तो ऐसे में दोस्तों काफ़ी बढ़िया है कि अगर आप कुछ भी नहीं करते हो तो ऐसे में अगर आप आयुर्वेद के अंदर भी ज्वाइन करते हो तो कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है और सीधी पोस्टें आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पे पूरा ये आप जो भी टर्म एंड कंडीशन है वो पूरा फिल आउट कर लीजिए, पूरा पढ़ लीजिए, जो भी अदर काफ़ी सारी लंबी टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी और किस टाइप से फॉर्म इसके साथ ही दोस्तों हर एक चीज़ है। तो ऐसे में दोस्तों आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करना होगा इस टाइप का, आप देख सकते हैं हर एक चीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये आपको पीडीएफ का डाउनलोड करना है और डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिल जाएगा, आप सीधा ही उसको डाउनलोड कर लेंगे, हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लेंगे। और ये अलग अलग जो भी कहाँ कहाँ आपको ये मिलेगी, हर एक हॉस्पिटल का यहाँ पे आपको नाम देखने को मिल रहा होगा, ठीक है गाइस। तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा होने वाला है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और जल्दी से दोस्तों आप कमेंट कीजिए कि अब मैं और कहाँ के लिए वीडियो लाऊं, कौन से स्टेट के लिए वीडियो लाऊं या इंडिया लेवल के वीडियो लाऊं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो, क्योंकि मैं आपके लिए इतने अच्छे अच्छे वीडियोस लाता रहता हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो।